दोस्तों मैं आपका दोस्त प्रकाश्वीर और आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर सो सागत तो दोस्तों जैसे कि आपको पताए कि जो हमारा IMC बिजनस है पूरे देश में किया जाने वाला बिजनस है और जिस बिकति ने भी आपको IMC जोइन कराए होगी ये बात जरूर बताए होगी कि आप पूरे देश में कहीं भी आपस ब्यापार को कर सकते हैं पूरे देश में अपपार को करने के लिए हमारे पास जो हमारी नीओ आ हमारी जो अने जिन्फ, बिस्निस की नűओ है в हैं प्रोड़क्ट को पूरे देश में एक नेट्वरक फैला हुआ है हर एक जिले में और एग जो हमारी तैसील यहा AGA तक कि ग्रामी डिस्टर तक हमारे इस्टोर उपलब दें। लेकिन जब कोई नया वक्ति को आप जानते नहीं है या आपका कोई रिस्तेदार है जो किसी दूसरे सहर में रहता है आप उसको आएमसी के प्रोड़क्त यूज करवाना चाह रहे हैं या उसको आएमसी जॉइन कर कि जिसका यूज करके आप उस ब्यद्li को बता सकते हैं कि उसका इस्टोर कहां पर है तो इसके लिए आप जिस्ट्रिक्त को जोईन करवा रहे हैं उसको साथ में बताते चलें या उस ब्यद् cause को यह वीडियु है कि वो कैसे जानेगा कि श्टोर लोकेटर से किस तरीके से हम अपने district का अपने तैसिल का अपने सहर का जो store है वो सर्च कर सकते हैं तो इसके लिए हमारा जो store locator है उसमें जाकर के हम सर्च करेंगे वहां से mobile number भी निकाल सकते हैं तो दोस्तों देखते हैं किस तरीके से store locator का आपको यूज़ करना है तो दोस्तों store locator का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमको अपने IMC business app को open करना होगा यहाँ पर हम अपने IMC business app में login कर रहे हैं यह open होगा और open होने के बाद जो उपर लगी three lines में क्लिक करेंगे mislaneous आया mislaneous पे जाएंगे वहाँ पर store locator में क्लिक करेंगे store locator open हो रहा है यहाँ पर देखिए आप उपर लिखकर आ रहा है state का नाम state select कर लिया जैसे हम उत्तरपते select कर लेते हैं नीचे यहाँ पर district का नाम select करने के लिए आता है तो हम यहाँ पर नीचे अपनी पसंद का जिस district पर भी हमारा जो बेकती है उसको बताना है address पूर district select करेंगे यहाँ उजारन के लिए हम फतेवपूर select कर लेते हैं यहाँ पर हमने फतेवपूर district select कर लिया अब फतेवपूर district में जितने भी store हैं यहाँ पर 100 करने लगेगा आपको दिखाएगा कि कितने store फतेवपूर district में है सबसे उपर हमें देव enterprises DD दिख रहा है हम इसका यहाँ पर address देख सकते हैं कहाँ पर है अगर mobile number हमें इसका निकालना है तो यहाँ पर एक send SMS का option आ रहा है इस पर click करेंगे और click करने के बाद यह आपके mobile पर एक message बेजने का option आएगा वहाँ पर click करेंगे send SMS और आपके mobile पर एक message आजाएगा तो इस तरीके से आप store locator का use करके किसी भी बेगती को उस address पहुचा सकते है अगरे store locator पर जानकारी कैसी लगी comment box पर ज़रूर बताईएगा और जिस लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया है ज्यादा से ज्यादा subscribe करें और बगल में लगी वी बेल आइकन को दमाएं जिससे आगे आने वाले वीडियो आपको regular मिलते रहें GoodMZ VLD